धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। जब से शिवराज सिंह चौहान चौथी बार मध्य प्रदेश के सीएम बने हैं, तब से वहां की पुलिस की कार्यशैली को देश ही नहीं पूरी दुनिया देख रही है। कैसे पुलिस वालों की मौजूदगी में वो भगवादारी गुंडे आतंक बरपा रहे हैं, एक एक कर एक एक जिले को निशाना बना रहे हैं। शुरुआत करते हैं मंदसौर से, फिर उसके बाद उज्जैन पहुंच जाते हैं, इंदौर पहुंच जाते हैं, खंडवा पहुंच जाते हैं, राजगढ़ पहुंच जाते हैं और भोपाल में आके भी आतंक मचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन पुलिस उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेती, क्योंकि वो पुलिस की ही मौजूदगी में मस्जिदों को तोड़ रहे हैं, धार्मिक स्थलों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, एक धर्म विशेष के लोगों के घरों पे हमला कर रहे हैं, आगजनी कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं। लेकिन पुलिस पीड़ितों के खिलाफ कार्रवाई करती हुई जरूर दिखाई देती है, उन पर एनएसए लगा देती है, उनके घरों को तोड़ देती है। तो बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि ये कार्यशैली तो सबके सामने आ चुकी, पर यह कार्यशैली के पीछे क्या सोच काम कर रही है वो भी तो सामने आना चाहिए। तो ऐसी तीन खबरें हमारे सामने आई हैं, मैं चुन चुन के लाया हूं, आपके सामने रखूंगा, जिन्हें देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा, अरे भैया ये पुलिस वाले तो अपनी चाटुकारी दलाली में लगे हुए हैं, अपने आकाओं को खुश करने में लगे हुए हैं। और अपने आकाओं को खुश कैसे किया जा सकता है, उसकी एक बानगी ये तीन तस्वीरें। पहली तस्वीर से रूबरू हो जाइए। उज्जैन यानी कि महाकाल का मंदिर है, यहाँ पे लोग जाते हैं यहाँ पे अकाल मौत से बचने के लिए महाकाल के दर्शन करने। उज्जैन में एक थाना है माधव नगर, माधव नगर के एक थानेदार हैं, नाम है दिनेश प्रजापति। वो पैर छूते हुए दिखाई दिए हैं एक नेताजी के। नेताजी जानते हैं कौन है? बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष मिस्टर वीडी शर्मा। वो आए, उन्होंने अपने यहाँ पार्टी कार्यकर्ताओं के प्रोग्राम को संबोधित किया। ये प्रोग्राम शनिवार को रखा गया था, रविवार को वीडियो वायरल हुआ और उसके बाद सोमवार को अखबारों में खबरें छपी कि दिनेश प्रजापति जो हैं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष के पैर छू रहे हैं बावर्दी सबके सामने। जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि आप पुलिस की गरिमा को गिरा रहे हैं, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, क्या पुलिस में रहते हुए आपको ऐसा करने की इजाज़त है, तो उन्होंने कहा नहीं भैया, पुलिस के तौर पे नहीं छुए मैंने, ये तो मेरे सीनियर हैं कॉलेज के टाइम के। तो भैया थानेदार महोदय दिनेश प्रजापति जी, अगर आपके कॉलेज टाइम के सीनियर हैं तो इनके पैर इनके घर पे जाके छुइए ना, वहाँ पे बैठ के इनके पैर भी दबाइए, और जो जूनियरों के साथ ये रैगिंग वगैरह करते हैं, नाच गाना भी इनको दिखाइए, वैसा तमाम चीज़ें करके दिखाइए। लेकिन जब आप एक बावर्दी हैं तो आपको ये करने की इजाज़त किसने दे दी है? इस पूरे मामले को सामने आने के बाद कांग्रेस ने डीजीपी की भूमिका पर सवाल खड़े कर दिए हैं कि डीजीपी क्यों खामोश हैं। डीजीपी यानी मध्य प्रदेश की पुलिस के मुखिया, वो ऐसे पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं? तो भैया बीजेपी के लोग आ गए आगे, आके कहने लगे अरे भैया खड़े रहोगे तो अड़े रहोगे, समझिएगा, खड़े रहोगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं न्यूज़ अट्ठारह इंडिया का ये वो है स्क्रीनशॉट, उन्होंने तमाम चीज़ों को समेट के यहाँ लिखा है। कोई स्थानीय पत्रकार होगा, वरना इनकी दलाली चाटुकारी तो कम है नहीं। मुकेश अंबानी का तमाम थिएटर है ये। और आप देख ही रहे हैं किसानों के जो आंदोलन चल रहे हैं वो कारपोरेट के खिलाफ हैं, तो कारपोरेट को बचाने के लिए अपनी दलाली चाटुकारी में लगे हैं, लगा भी रहना चाहिए भाई। जिसका खाए उसका गाय, यानी कि खाए तो आंख लग जाए, करना तो उसी के लिए पड़ेगा। तो इसमें लिखा गया है कि खड़े रहोगे तो अड़े रहोगे, खड़े रहोगे तो अड़े रहोगे, झुकोगे तो आगे बढ़ोगे। ये कमाल का है भाई। आप अगर अड़के खड़े होंगे कि मैं तो पैर नहीं छूता जी, तो फिर यहीं पड़े रहोगे, थानेदार ही रहोगे, बढ़िया सा थाना नहीं मिलना है। लेकिन अगर झुकोगे, सलाम करोगे भाजपा के नेताओं को, मंत्रियों को, तो आगे बढ़ोगे ना, मौका मिलेगा ना। और आगे अपनी बात को बढ़ाते हुए कहा गया है कि साहब वी डी शर्मा जी ब्राह्मण हैं साहब, वो ब्राह्मणों के पैर छूने की एक लंबी परंपरा रही है, तो इनको जाके किसी मंदिर में बैठ जाना चाहिए। फिर ये नेता ना बन के घूमे, वो पुलिस ना बन के घूमे। कोई ऐतराज़ करता है कि कोई जाके किसी मंदिर में किसी के पैर छू रहा, वहाँ कोई कहता है कि विजय माल्या ने जाके एक मंदिर में एक साधु के पैर छू लिए, एक ब्राह्मण के पैर छू लिए, एक पुजारी के पैर छू लिए? नहीं कहता ना, क्योंकि वहाँ पे वो विजय माल्या नहीं होते, वहाँ पे वो साधु नहीं होता। श्रद्धा का और क्या नाम है भक्त का, आस्था का विषय बन जाता है। लेकिन यहाँ पे तो एक राजनीतिक आदमी है, दूसरा क्या नाम है पुलिस में है, तो यहाँ पे तो सवाल उठना चाहिए। खैर, जो तमाम चीज़ें थी वो आपके सामने रखी। अब दूसरी तस्वीर आपके सामने रख देते हैं जो 4 दिसंबर की है, यानी कि करीब 2 महीने पुरानी हो चुकी है। कटनी एक ज़िला पड़ता है, बावर्दी पहले सैल्यूट मारता है एक थानेदार। हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में थानेदार कहते हैं, जैसे आप दिल्ली में जाएंगे वहाँ पे एस एच ओ कहते हैं, जैसे आप मध्य प्रदेश में जाएंगे वहाँ पे टी आई कहते हैं, यानी कि टाउन इंस्पेक्टर। तो टीआई जो है पहले सैल्यूट मारता है बाकायदा और फिर उसके बाद मंत्री के पैर छू लेता है। ये सीन 4 दिसंबर को सामने आया था। वन मंत्री का नाम है विजय शाह, तो ये तो वैसे भी नाम में शाह लिए घूम रहे हैं, अमित शाह के रिश्तेदार भी हो सकते हैं, ना हो तो नाम में शाह तो है ही है, तो शाह शाह भाई भाई ये हो सकता है कि पैर छूते हुए दिखाई दिए एक थानेदार महोदय, और उस समय उन्होंने पैर छुए जब 4 दिसंबर को कटनी की एक विधानसभा है जिसका नाम है विजय राघवगढ़, वहाँ विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर पहुंचे हुए थे मंत्री महोदय। तो उस वक्त वहाँ बरही थाने के जो थानेदार हैं जिनका नाम है शंकर सिंह, वो पैर छूते हुए दिखाई दिए। उनसे पत्रकारों ने ऐसा कुछ नहीं पूछा, तो हम भी आपको कुछ बता नहीं पाएंगे। सीधे तीसरी तस्वीर दिखाते हैं। ये तस्वीर ग्वालियर से उभरी है। एक दरोगा यानी कि एक सब इंस्पेक्टर राज्य मंत्री के पैर छूते हुए दिखाई दे रहा है। राज्य मंत्री का नाम भारत सिंह कुशवाहा बताया जा रहा है। पैर छूने का यह सीन उस वक्त कैमरे में कैद हुआ जब ये नेताजी अपनी विधानसभा क्षेत्र के पदमपुर खेरिया गांव में विकास कार्यों का लोकार्पण करने पहुंचे थे। जैसे ही ये कार से नीचे उतरे, उसी समय महाराजपुर थाने में तैनात दरोगा, जिसका नाम गोपाल सिंह यादव है, आगे बढ़ा और मंत्री जी के पैर छू लिए। तो ये तीन तस्वीरें बहुत कुछ कहती हैं कि मध्य प्रदेश की पुलिस आखिर गुंडों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है, सिर्फ पीड़ितों के खिलाफ कार्रवाई क्यों कर रही है, और क्या इनमें से किसी पुलिस वाले के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया? हमारे पास कोई जानकारी नहीं है, आपके पास कोई जानकारी हो तो बताइएगा। लेकिन जो ये पुलिस को बना दिया गया है, तो क्या आपको देख के ये नहीं लगता कि ये पुलिस नहीं, ये भी भाजपा के कार्यकर्ता हैं जो अपने नेता अपने मंत्री को देखते ही भक्त बन जाते हैं और उनके पैर छूने लग जाते हैं। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।